प्रधान ने बताया है कि दबंगों ने अपने कागजों पर मोहर लगवाने के लिए उनको घर पुलवाया था महीं घर आकर मोहर लगाने से मना करने पर दबंगों ने गाली कलोच की अगली सुभा दबंग लाठी डंडे लेकर घर के अंदर आये और जिसके बाद उन्होंने बस्ता और डोंगल छीन लिया साथी जाती सूचक गालिया देरी लगे जिसका विरोध करने पर दबंगों ने प्रधान को जम कर पीटा वहीं मामले को लेकर प्रधान मौरानीपुर कोतवाली पहुँचे जहां दबंगों के खिलाफ कठोर कारवाई करने की मांग की जा रही है तो वहीं बुलेंशेर में एक भाई ने अपनी ही बेहन की जान लेने की कोशिश की है बता दे कि इस चाकू बाज भाई का देहशत बरा विडियो सामने आया है जहां आरोपी यूबक अपनी ही सगी बेहन को मारने के लिए चाकू लेकर भाग रहा है और उसको जम कर पीट भी रहा है वहीं जब पीडिता ने मामले की शिकायत पुलिस से की तो पुलिस ने भी आरोपी के खलाब कोई कारवाई नहीं की वहीं बेहन का आरोप है कि उसका भाई अपनी साली के कहने पर बेहन की हत्या करना चाहता और लगातार कई बार पहले भी इस तरीके के जानलेवा हमला कर चुका है वहीं अब न्याय के लिए पीडित बहन ने SSP संतोष कुमार सिंग से न्याय की गुहार लगाई है जिसके बाद SSP पीडिता को न्याय देने का आश्वासन देते हुए थाना पुलिस को जाच कर जरूरी कारवाई करने का नर्देश दिया है